यहाँ देखिए कि अभी हाल ही में देखे होंगे कि जब से हिंडनबर्ग ने एक research पब्लिश किया था, जिससे जान सकते हैं कि जिससे अडानी ग्रुप का जो शेयर है बहुत तेज़ी से नीचे डाउन हुआ था, ठीक है। तो दुनिया के नंबर वन टू थर्ड में लिस्ट में आने वाले अडानी ग्रुप अभी हाल ही में देखिए बहुत सारा जो उसका शेयर है डाउन हो गया है, जिसकी वजह से नीचे आ गया है। तो इसका दो शेयर है दोस्तों अभी कहाँ चला गया है, सुप्रीम कोर्ट के पास चला गया है। तो सुप्रीम कोर्ट अब इसमें क्या कर रहा है तो थोड़ा देख लेते हैं। तो इसमें देखिए कि अभी कांग्रेस पार्टी है भारत में, तो अभी भारतीय जनता पार्टी की जो गवर्नमेंट है उसके ऊपर अभी आरोप लगा रही है कि उस जो गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट है, उसने अडानी ग्रुप को काफ़ी ज़्यादा हेल्प किया है, ठीक है। चाहे वर्ल्ड लेवल में देख लो या फिर जो भी रहे भारत के जो भी स्कीम रहे या फिर उसको लाभ दिलाने का काम रहे या फिर जो भी उसको काम या फिर बजट या फिर टेंडर देना रहेगा तो अडानी ग्रुप को ही देता है, ठीक है। पब्लिक के लिए और लोगों के लिए वो एक्सेस नहीं हो पाता है जो अडानी के लिए होता है, ऐसा कांग्रेस पार्टी का मानना है या फिर कांग्रेस के नेताओं का मानना है। तो इसी कंटेक्स्ट में सुप्रीम कोर्ट में जब मामला गया है तो सुप्रीम कोर्ट अभी बोल रहा है इसके ऊपर हम ट्रांसपेरेंसी देखेंगे, ठीक है। इसके लिए अभी नए अभी जांच समिति बनाई जाएगी, ठीक है, जिसकी वजह से फिर इस रिपोर्ट को देखा जाएगा, ठीक है, कि इसमें क्या क्या सही हुआ है या क्या गलत हुआ है, ठीक है। तो अडानी के जो शेयर है उसके विषय में भी बात कर रहे हैं, क्योंकि दोस्तों अगर अडानी का शेयर गिरता है तो इसके साथ साथ कहीं ना कहीं भारत सरकार है का जो पॉलिसीज़ है या ठीक है, या फिर जो भारत सरकार का जो स्कीम है, ठीक है, बहुत सारे प्रोजेक्ट रहते हैं गवर्नमेंट का जो किसी कंपनी को दिए रहते हैं, तो वो भी इफेक्ट होता है इसके थ्रू। तो गवर्नमेंट चाहती है कि इसमें अच्छे से निष्पक्ष जांच हो और जो भी इन्वेस्टर है जिसने अडानी ग्रुप पर शेयर लगाया है तो वो भी चाहते हैं कि अपना जो शेयर है वो अपने निकाल लें, ठीक है, और वो कहीं और निवेश करें, क्योंकि अगर इसका शेयर डूब गया तो वो कहीं के भी नहीं रहेंगे। तो इस बारे में है दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं, कोई खास नहीं है, ठीक है। तो अडानी का जो अभी कंपनीज है या फिर बोल सकते हैं अडानी केस है, अभी हिंडन ग्रुप के रिपोर्ट है उस पर क्या कहता है, तो इसके ऊपर अभी सुप्रीम कोर्ट अभी बहुत कुछ करने वाला है दोस्तों, ठीक है, क्या क्या अभी होने वाला है तो इसके बारे ब्रीफ में अभी आएगा डिटेल। तो अभी देखिए दोस्तों दिल्ली में अभी बुक फेयर होने वाला है, वर्ल्ड बुक फेयर होने वाला है, ठीक है, ये पच्चीस फरवरी से चालू होने वाला है प्रगति मैदान में, है ना। तो देखिए इसके साथ भारत ने इसके लिए इनवाइट किया है नोबेल लॉरेट को, ठीक है, जो फ्रेंच के ऑथर हैं, ठीक है, ये आने वाले हैं दिल्ली और इसमें इनवाइट किया गया है, देखते हैं कि नहीं आते हैं। तो अभी देखिए अभी इनको क्या है मिला था, क्या मिला था, नोबेल पुरस्कार मिला था दो हज़ार बाईस का। तो इनका नाम क्या है दोस्तों, एक बार यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग का, ठीक है। इसका नाम है एनी एर्नाक्स, ठीक है, एनी एर्नाक्स है जो कहाँ से है, फ्रेंच से है।
और इसके साथ साथ बहुत से सारे जो फ्रेंच के पब्लिशर्स हैं वो भी आने वाले हैं। तो यहाँ देखिए दोस्तों, सोशल सिक्योरिटी की बात की जा रही है, जैसे कि जान सकते हैं आप लोग के सोशल मतलब सामाजिक, सिक्योरिटी मतलब उसका सुरक्षा, ठीक है, सामाजिक सुरक्षा का बात की जा रही है दोस्तों। आप यहाँ जान सकते हैं कि दो बजट के बाद में कही जा रही है। दो बजट कौन कौन सा है तो चलिए इसमें जान सकते हैं हम लोग। सोशल सिक्योरिटी से तात्पर्य है आपका सामाजिक सुरक्षा से, और the story of the two budget है, तो दो बजट की स्टोरी है। कौन कौन सा बजट है? Rajasthan का बजट है और भारत का जो बजट है उसका यूनियन बजट का है, ठीक है। क्यों आया है दोस्तों न्यूज में, अभी चलिए थोड़ा सा इसको जानते हैं कि आप देखे होंगे कि 2022 में 23 में, या फिर आप बोल सकते हैं 23-24 के लिए अभी बजट पास किया गया है फरवरी फर्स्ट में। तो इसको कौन लेके आया? फाइनेंस मंत्री है जो निर्मला सीतारमण लेके आएगा, ठीक है। उन्होंने 2014 से जोर दे रही है कि हम कुछ लोगों का जो जीवन है उसको क्वालिटी में इम्प्रूव करना चाहते हैं, जो लोगों का लाइफ है उसको इम्प्रूव करना चाहते हैं, ठीक है, ताकि उसका जो डायग्निटी है वो कहीं भी हर्ट ना हो। लेकिन इसमें आप देखोगे कि बहुत सारे जो सोशल के लोग हैं या फिर सामाजिक कार्यकर्ता हैं, उन लोग का मानना है या फिर बहुत से लोगों का कभी कहना है कि इसमें बजट में कुछ नहीं रखा गया है, ठीक है, क्योंकि गवर्नमेंट में इसमें कटअप कट कर दिया है, ठीक है, जो भी इसमें मिलने वाला था इंसेंटिव उसको भी कटअप कर दिया है। तो इसी कंटेक्स्ट में आप देख सकते हैं कि इसमें देख सकते हैं आप, लेकिन गवर्नमेंट क्या बोल रही है, अभी सेंट्रल गवर्नमेंट बोल रही है कि इसमें हम अभी कुछ बढ़ाने वाले हैं राशि, किसमें, जो एक social security assistant दिया जाता है लोगों को उसके लिए, ठीक है। तो सोशल सिक्योरिटी किससे दिखाया जाता है, पहले तो एक बात क्लियर कर लीजिए, सोशल सिक्योरिटी उन लोगों को दिया जाता है जो लोग जैसे कि वृद्धा हो गया या फिर वृद्धा पेंशन हो गया या फिर काम हो गया, ठीक है, या फिर जिसे किसी एरिया में काम उपलब्ध कराया जाता है उसके लिए, या फिर जो गरीबी रेखा से नीचे रह रहे हैं उसके लिए सिक्योरिटी मिलता है, ठीक है, जो सोशल सिक्योरिटी के अंतर्गत आता है। एक तरह से बोल सकते हैं कि वो सोशल सिक्योरिटी के लिए पेंशनर हैं, ठीक है। तो गवर्नमेंट उसको क्या करती है, पेंशन देती है। तो इसी कंटेक्स्ट में देख सकते हैं कि 2007 में आप देख सकते हैं कि यहाँ बहुत सारे स्कीम के थ्रू लोगों को इस ये पेंशन दी जा रही है, जिसमें से आप देख सकते हैं एक है जो सेंट्रल की ओर से दी जाती है और सेंट्रल स्पॉन्सर्ड है नेशनल सोशल असिस्टेंट प्रोग्राम, ठीक है, जिसे आमतौर पर बोला जाता है एन एस ए पी, है ना। तो एन में इसका होता है national S S for social, A for assistant, P for programme, national social assistant programme दिया जाता है, ठीक है। अभी इसमें क्या हो रहा है, अभी हर महीने आपने देखे होंगे कि लोगों को दो सौ रुपये का पेंशन दिया जाता है, जिसको बढ़ा कर तीन सौ रुपये पर मंथ करने वाले हैं, ठीक है। ये किसके लिए है, जो विधवा वगैरह हो गया उसके लिए है। तो एक विधवा महिला को दो सौ रुपये महीना में क्या है, पेंशन मिलता है, जिसको बढ़ाकर तीन सौ रुपये दिए जाने के बाद कही जा रही है, ठीक है। तो ये कैसे मानेंगे कि दोस्तों वो जो है एक पेंशनर है, पेंशनर कैसे बन सकता है, तो उसको मापा जाता है कि वो बीपीएल परिवार से होना चाहिए, ठीक है, बिलो पॉवर्टी लाइन से होना चाहिए, वो लोगों को ये सब दिया जाता है।
जो 2001 के जनगणना के में उसका नाम रहा हो उसको, ठीक है। और इसी के साथ साथ आप देखे होंगे कि उसके साथ साथ जो दिव्यांग वर्ग हैं उसको भी दिया जाता है, ठीक है। तो ये सोशल सिक्योरिटी के अंग हैं माने जाते हैं, या फिर बोल सकते हैं कि सोशल सिक्योरिटी जो मिलता है दोस्तों उसका ये यूज करते हैं। कौन सा कैटेगरी वाले लोग, एक तो दिव्यांग लोग को दिया जाता है, दूसरा जो बीपीएल कैटेगरी के जो बुजुर्ग लोग हैं उसको दिया जाता है, ठीक है, या फिर जो बुढ़ापेपन में है उनको दिया जाता है। लेकिन इस बार क्या हुआ दोस्तों कि जैसे पिछले साल नेशनल जो है सोशल असिस्टेंट प्रोग्राम दिया गया था दो हज़ार बाईस तेईस में, ठीक है, ये भी बोल सकते हैं दो हज़ार बाईस तेईस के लिए दिया गया था नौ हज़ार छः सौ बावन दशमलव इकतीस करोड़ रुपये दिया गया था। लेकिन इस बार क्या हुआ है, इस बार सोलह हज़ार सोलह करोड़ रुपए कट कर दिया गया है, ठीक है। जो एन एस ए पी दिया जाता है, नेशनल सोशल असिस्टेंट प्रोग्राम दिया जाता है, ठीक है, सामाजिक सुरक्षा के लिए जो प्रोग्राम चलाया जाता है उसमें जो असिस्टेंट दिया जाता है वो सोलह करोड़ रुपए कट कर दिए गए हैं। तो अभी क्या हो रहा है, दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए ये राशि अभी बढ़कर आया है कि नौ हज़ार छः सौ छत्तीस करोड़ रुपए दिया जाएगा, नौ हज़ार छः सौ छत्तीस करोड़ रुपए दिया जाएगा, और जबकि पिछली बार नौ हज़ार छः सौ बावन करोड़ रुपए दिया गया था, ठीक है। तो ये गवर्नमेंट ने कट क्यों कर रहा है, गवर्नमेंट को तो बढ़ानी चाहिए, लेकिन गवर्नमेंट इसमें कट कर रहा है। तो यही इसीलिए ये मुद्दा उभर कर आ रहा है सामने। और गवर्नमेंट इसको क्या बोलती है, इंक्लूसिव ग्रोथ बोलती है, इंक्लूसिव ग्रोथ। तो ग्रोथ कैसा है जी, ठीक है, लोगों को पेंशन भी नहीं मिल रहा है ठीक से। इसी कंटेक्स्ट में देखोगे कि Rajasthan में अभी वहाँ के जो गवर्नमेंट है, या बोल सकते हैं जो चीफ मिनिस्टर है अभी वर्तमान में अशोक गहलोत, जिसने बताया है कि उसने भी अपना बजट पेश किया, ठीक है, उस बजट में बजट कब पेश किया, वो दस फरवरी को पेश किया, कहाँ, Rajasthan में। तो उनका मानना है अशोक गहलोत जी का कि वो जो है लोगों को 125 दिन का रोजगार गारंटी दे रहा है, किसको, अर्बन लोग का, ठीक है, रूरल और जो अर्बन लोग में रहते हैं, काम करते हैं, उन लोग के लिए 125 दिन का रोजगार मुहैया करवा रहा है। इस तरह का वो सोशल असिस्टेंट कर रहा है अशोक गहलोत, उनके बजट में बताया गया है। और साथ साथ उनके जो पेंशन है, मिनिमम सोशल सिक्योरिटी पेंशन है, वो एक हज़ार रुपये पर महीने करने के बाद कही जा रही है, ठीक है। इस तरह से वो पंद्रह प्रतिशत हर साल वो बढ़ोतरी कर रहे हैं सोशल सिक्योरिटी पेंशन पर। तो ये इसीलिए न्यूज़ में आ गया है। तो आप देख सकते हैं कि एन एस ए पी है, national social assistant programme, ये जो सेंट्रल स्पॉन्सर्ड प्रोग्राम है सोशल सिक्योरिटी स्कीम के तहत, ठीक है। ये प्रोवाइड करवाता है non contributing income security to the elderly विडो, ठीक है, या फिर जो विधवा रहते हैं उसके लिए, जो पेंशन पाते हैं उसके लिए, ठीक है, या फिर जो दिव्यांग लोग हैं उसके लिए, या फिर बीपीएल फैमिलीज़ के लिए, क्योंकि जो बीपीएल लोग रहते हैं दोस्तों उसी से आइडेंटिफाई होता है कि किसी किसी इस तरह की स्कीम में जोड़ा जाए या फिर उसको बनाया जाए इसके लिए पात्र व्यक्ति। इसी के तहत जैसे दोस्तों जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो अपना कंट्रीब्यूट करती है, उनका जो थ्री मेन स्कीम है, ठीक है, इस प्रोग्राम के तहत एनएसएपी के तहत, जिसमें से आप देख सकते हैं एक है I G N O A P S है, जिसका फुल फॉर्म है दोस्तों the Indira Gandhi national old age pension scheme, ठीक है, the Indira Gandhi national old age pension scheme. इसके बाद दूसरा दोस्तों जान सकते हैं कि the Indira Gandhi national widow widow pension scheme, और कहा है इसके बाद है आपका the Indira Gandhi national disability pension scheme, ठीक है। तो ये तीन मेन स्कीम है, ओके। तो लास्ट पंद्रह साल में ये बहुत तेज़ी से एक, एक तरह से सिकुड़ रहा है इनका जो बजट है वो वाला, ठीक है। इसमें बता देखिए, देखिए इसमें बताया गया है कि दो हज़ार चौदह पंद्रह में आप देख सकते हैं ये zero point fifty eight percent ये क्या हुआ था, डिक्लाइन हुआ था, जिसमें इसमें जो बजट मिलना चाहिए था उतना घटा है, ठीक है। इसके बाद आप देख सकते हैं दो हज़ार तेईस चौबीस में, में अभी zero point twenty one percent घट गया है, ठीक है, या फिर बोल सकते हैं सोलह करोड़ रुपए घट गया है। तो इसमें क्या है दोस्तों, हर राज्य होता है, हर राज्य में उसको अपना देना रहता है, किसके लिए, लोगों के लिए सिक्योरिटी प्रोवाइड कराना रहता है, ठीक है, पेंशन देना रहता है। तो जिसमें से जो सेंट्रल के जो स्पॉन्सर स्कीम है एन एस ए पी, वो अलग से गाइडलाइन जारी करती है स्टेट के लिए, जो छत्तीस राज्य हैं हमारे देश में उसके लिए, ठीक है, या फिर जो यूनियन टेरिटरी है उसके लिए गाइडलाइन जारी करते हैं और उसके हिसाब से जो वहाँ के जो स्टेट गवर्नमेंट है वो काम करती है, ठीक है। इसी कंटेक्स्ट में देख सकते हैं कि हम Rajasthan यहाँ प्रोवाइड कर रहा है सोशल सिक्योरिटी पेंशन ओवर नब्बे लाख लोगों को इसमें कवर कर रहा है, जिसमें से बताया जा रहा है कि जो एन एस ए पी है, नेशनल सिक्योरिटी assistant programme है, वो कवर क्या कर रहा है, जो small part of the pension का जो दस लाख पेंशनर हैं उसके लिए, ठीक है, वो Rajasthan नब्बे लाख लोगों को कवर कर रहा है। और लेकिन जो एन एस ए पी के तरह जो कवर हो रहे हैं जो लोग, वो दस लाख लोग तक ही हो रहे हैं कवर। तो Rajasthan का जो बजट आया उसके हिसाब से देख सकते हैं दोस्तों कि ग्यारह हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए का ये बजट अभी एक्सपेक्ट किया जा रहा है। इसके लिए अभी जो नब्बे लाख लोग हैं उनके लिए बजट रखा है किसने, चीफ मिनिस्टर अशोक गहलोत ने। तो पंद्रह, ग्यारह हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए का बजट एक राज्य कर रहा है खुद स्पॉन्सर्ड, ठीक है। जो दोस्तों लगभग तीस परसेंट अधिक है जो पूरे एन एस ए पी है उससे, जो नेशनल असिस्टेंट जो प्रोग्राम चलाती है गवर्नमेंट, ठीक है, जो सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम है उससे तो तीस गुना अधिक Rajasthan की गवर्नमेंट ही उसको कर रही है कवर। जो नौ हज़ार छः सौ छत्तीस करोड़ रुपए सेंट्रल गवर्नमेंट इसमें दे रही है, ठीक है, और इससे कहीं ज़्यादा ग्यारह हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए <laughs> Rajasthan की गवर्नमेंट इसको अलग से अपने लोगों के लिए खर्चा कर रही है। तो देख सकते हैं दोस्तों कि लोगों के लिए कौन ज़्यादा खर्चा कर रहा है, स्टेट गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट। तो इसीलिए जो बजट है दोस्तों, ठीक है, पब्लिक की सेवाओं के लिए है, ठीक है, बुजुर्गों के लिए है, विधवाओं के लिए है, ठीक है, ये बजट में शामिल होना चाहिए, बढ़ा होना चाहिए, लेकिन घटा है। तो जान सकते हैं कि Rajasthan का जो बजट है ग्यारह हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए का है, तो एक तरह से Rajasthan तो आगे निकल गया। तो इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट का कहना है कि जो वल्नरेबल पीपल हैं, ठीक है, या फिर जो कमज़ोर महिलाएं हैं, या फिर बोल सकते हैं असुरक्षित महिलाएं हैं, उनके लिए ये क्या है स्कीम रहती है, जिसमें से आप देख सकते हैं कि 2007 से लेकर 2023 तक जो एक सौ तिरानवे दशमलव उन्नीस प्रतिशत का इसमें क्या है एवरेज रखा गया है, ठीक है, एनुअल इन्फ्लेशन रेट है जिसका छः दशमलव पंचानवे परसेंट है, जिसमें से क्यूमुलेटिव इन्फ्लेशन रेट है one ninety three point ninety हो गया, ठीक है। इसके साथ साथ जो six point ninety five percent है ये एनुअल इन्फ्लेशन रेट है। तो अभी जो है सेंट्रल गवर्नमेंट का मानना है कि जो इसमें दिया जा रहा है राशि, ठीक है, 2007 में देखिए दोस्तों कि दो सौ रुपये दिया जाता था, ठीक है, 2007 से दिया जा रहा है, तो अभी 2023 में इसको पाँच सौ छियासी रुपये कहने की बात की जा रही है, ठीक है। जैसे कि एक आदमी को जो पेंशन मिलता है ना दोस्तों, उसको अभी पाँच सौ छियासी रुपये मिलेगी, और पहले क्या मिलता था दो सौ रुपये। अब एक किसके लिए मिलती है, जो साठ साल से ऊपर हो चुके हैं दोस्तों उसके लिए। तो जिसमें से मान लीजिए कि ये एक दिन का सात रुपये दे रहे हैं दोस्तों, ठीक है, कितने रुपए, सात रुपये दे रहे हैं एक दिन का पेंशन। तो इसमें से जो जयराम नरेश है दोस्तों, जयराम रमेश साहब है कांग्रेस पार्टी के जो लीडर्स हैं, उनका मानना है कि अभी बारह हज़ार करोड़ रुपए का एक है सेंट्रल गवर्नमेंट इसमें जो सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय रखा है तो उन लोग को पेंशन देता है दोस्तों, तो उसका जो कॉस्ट है, बजट है, वो बारह हज़ार करोड़ का बजट है, जिसमें से जो बजट है अभी सोशल असिस्टेंस का वो तीस प्रतिशत है, अधिक है। तो तीस प्रतिशत किससे अधिक है भाई? जो एन एस ए पी दे रहा है government, N S A P, आप देखिए एन एस ए पी है नेशनल सोशल असिस्टेंट प्रोग्राम है, कितना दे रहा है? नौ हज़ार छः सौ छत्तीस करोड़ रुपए। तो कुल मिलाकर जो कर्मचारी है भारत सरकार के, तो उसका कर्मचारी है और उनका जो पेंशन है उसके लिए गवर्नमेंट ने दो हज़ार तेईस चौबीस के लिए कितना रखा है? बारह हज़ार रुपये करोड़ रुपए रखा है। तो तीस गुना अधिक हुआ ना इससे। बस किससे तीस गुना अधिक हुआ? जो एन एस ए पी के लिए जो रखा है बजट उससे तीस गुना अधिक है, जो बारह हज़ार करोड़ रुपए रखा है लगभग सेंट्रल गवर्नमेंट अपने कर्मचारी के लिए। और सेंट्रल गवर्नमेंट दोस्तों लोगों को देती है इस तरह की जो असिस्टेंट प्रोवाइड करवाती है, तो ये जो सेंसस है 2001 का उसके आधार से देती है, ठीक है। जो कि जो दोस्तों दिव्यांग रहता है उसको जो पेंशन रहता है दोस्तों, ठीक है, उसका 80 परसेंट से अधिक होना चाहिए तब उसको दिव्यांग का पेंशन दिया जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट की ओर से। और वो रिलेट करना चाहिए बीपीएल परिवार से, ठीक है। और वो क्या होता, रिलेट करना चाहिए बीपीएल परिवार से, ठीक है, बिलो पॉवर्टी लाइन से होना चाहिए तब। तो इसमें क्या हुआ दोस्तों, 2013 में जो राजस्थान की गवर्नमेंट थी उसने क्या किया, एक चेंजेस किया अपने पॉलिसीज़ पे, ठीक है, जिसमें वो अपने जो सिटीजन के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा, ठीक है, ताकि उसको किस तरह का पेंशन वगैरह दिया जाए। तो इसमें से रखा है दोस्तों कि जो असुरक्षित जो महिलाएं हैं जो पचपन साल के हैं उनको इसमें शामिल किया जाएगा, और जो पुरुष है जो अंठावन वर्ष के हैं उसको इसमें शामिल किया जाएगा। तो वो ओल्ड एज पेंशन में शामिल होंगे। ओल्ड एज पेंशन मतलब बुढ़ौती में, ठीक है, या जब बुजुर्ग कब बनेंगे, पचपन साल से अधिक होगा जिस महिला का उम्र, या फिर अंठावन साल से जिसका उम्र अधिक होगा जिस पुरुष का, तो उसको पेंशन मिलेगा। ये राजस्थान गवर्नमेंट का मानना है। ये 2013 में वो इसमें चेंज किया है अपने नियम कानून में, ठीक है, कि किस तरह से उसका जो योग्यता होना चाहिए या फिर बोल सकते हैं उसकी उम्र कितना होनी चाहिए, इस तरह के क्राइटेरिया रखा है। और विधवाओं के लिए दोस्तों, और विधवाओं के लिए भी यही सब नियम है दोस्तों, आप देख सकते हैं। और जैसी विधवा है, अगर उसका बच्चा जवान है या फिर एडल्ट चिल्ड्रन है तो उसको भी विधवा मान रहा है गवर्नमेंट, ठीक है। और हो गया दिव्यांग का, तो दिव्यांग का जो चालीस परसेंट से चालीस प्रतिशत से जो भी व्यक्ति दिव्यांग है तो उसको राजस्थान की सरकार दिव्यांग व्यक्ति मान रहा है, ठीक है, और उसको दिव्यांगता का पैसा दिया जाएगा सकते या फिर बोल सकते हैं उसको पेंशन दिया जाएगा। तो इस राज्य में दोस्तों देख सकते हैं कि चौदह लाख से लेकर अंठावन लाख तक ये पहुंच गया है पेंशनर की संख्या, ठीक है। लेकिन आज वर्तमान की दृष्टि से देखोगे तो ये नब्बे लाख लोगों से ऊपर पहुंच जा रही है, ठीक है। इतने सारे लोग हैं जो पेंशनर के लिए अभी आवेदन करने वाले हैं, अभी बोल सकते हैं इतने लोग पात्र हैं। तो इसमें देखिए क्या होना चाहिए दोस्तों कि जो अदर स्टेट हैं, अदर राज्य हैं, उनको राजस्थान की तरह ही इसके नियम कानून को फॉलो करना चाहिए और जो भी एग्जाम्पल है राजस्थान का वो दूसरे राज्यों को भी लेना चाहिए और सेंट्रल गवर्नमेंट को भी इसमें विचार करने की ज़रूरत है दोस्तों। और जो सेंट्रल गवर्नमेंट के जो वर्तमान स्कीम है उसको चेंज करने की ज़रूरत है, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट जो होती है दोस्तों वो पेंशनरों को अगर रिकग्नाइज अगर नहीं करेगी तो इसमें जो लोग हैं वो निगलेक्ट हो जाएंगे और जिससे कि एक बहुत बड़ा क्षति देश को हो सकता है, ठीक है। लेकिन देखिए दोस्तों, ऐसा नहीं है कि हम जीडीपी में पीछे हैं तो जीडीपी को बढ़ाने के लिए लोगों को प्रोत्साहन भी देना चाहिए, ठीक है। देश जितना भी कमाए कोई बात नहीं है, लेकिन जब लोग ही खुश नहीं रहेंगे, आपका सिटीजन खुश नहीं रहेगा तो क्या मतलब। इन्फ्लेशन आगे चाहे जैसा भी रहे, लेकिन लोगों का जो डिमांड है दोस्तों, ठीक है, पेंशन जो मांगते हैं अपना फिफ्टी परसेंट मजदूरी का मांगते हैं आजकल। लेकिन आप ये भी देखेंगे कि अभी हाल में अब चुनाव होने वाला है दोस्तों, ठीक है, सेंट्रल गवर्नमेंट का भी होने वाला है और स्टेट गवर्नमेंट का भी। कहाँ आपका देख सकते हैं कि Rajasthan में, तो वहाँ कुछ इस बजट को कुछ पॉलिटिकल नज़र से देखा जा रहा है, ठीक है, कि अभी वहाँ पर चुनाव होने वाला है जिसकी वजह से इस तरह के स्टेप उठाए गए हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के ओर से या फिर बोल सकते हैं स्टेट गवर्नमेंट की ओर से। तो ये तो बात की बात है, लेकिन एक तरह से आप सोचिए कि जो लोग हैं, ठीक है, या फिर जो गरीब लोग हैं उनको किस तरह के पेंशन मिलना चाहिए, आप ही सोचिए। पेंशन मिलना चाहिए ना सही तरीके से। अगर आप गरीब हैं, आपको कुछ हो जाता है, ठीक है, तो आपको पेंशन नहीं मिलेगा मतलब, ठीक है, आपको मतलब बुजुर्ग आदमी है तो आप पेंशन के लिए भटकते रहिएगा।